Correlational research, research types की बात हो रही है। ये एक ऐसी रिसर्च है जो दो वेरिएबल या उससे ज़्यादा जो नेचुरली अकरिंग वेरिएबल है उनमें रिलेशनशिप को डिटरमिन करती है, उनमें रिलेशनशिप को पहचानती है कि क्या इसमें वाकई है, उनकी शनाख्त करती है। ये तब इस्तेमाल की जाती है जब एक ही इंडिविजुअल के दो चीज़ों में, मसलन या एक ही ऑब्जेक्ट की दो पहलुओं में, या किसी वाक़े के दो वाक़यात जो हैं मुख्तलिफ, वो हमेशा इकट्ठे ही चेंज हों। मसलन बारिश और, ये एक इवेंट की मिसाल दे रही हूँ, बारिश और फसलों के अंदर सब्ज़ा ज़्यादा उगना, तो ये दोनों में से एक ऊपर जाएगा तो दूसरा भी ऊपर जाएगा। ज़्यादा मुरगन ग़िज़ा खाना और उसकी वजह से बॉडी मास बढ़ जाना, तो ये दोनों भी इकट्ठे चेंज होते हैं। इस तरह कुछ वेरिएबल है, मसलन मिसाल देख लें साइकोलॉजिकल वेरिएबल में कि आईक्यू और आपकी जो ग्रेड्स हैं, एकेडमिक अचीवमेंट है, ये इकट्ठे ही वेरी करती है, जैसा वो होगा उसी तरह वो भी बदलेगा। कोरिलेशन एक स्टैटिस्टिकल कॉन्सेप्ट है, ये एक फार्मूला के ज़रिए मेजर किया जाता है। इसमें कम से कम दो, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, क्वांटिफाइड वेरिएबल चाहिए, यानी स्कोर चाहिए, और ये कॉजेशन नहीं है, ये रिलेशनशिप बताता है, ये नहीं बताता कि किस चीज़ की वजह से क्या हो रहा है। ऑल्दो हमें अक्सर पता भी होता है कि डायरेक्शन क्या इन्फ्लुएंस की, बारिश होगी तो फसल अच्छी होगी, फसल अच्छी होगी तो बारिश होगी, ये नहीं हम कहते। पॉजिटिव कोरिलेशन जो है वो तब होती है जब दोनों चीज़ें इकट्ठी बदलें एक ही डायरेक्शन में, जैसे मैंने बारिश और फसल की मिसाल दी। नेगेटिव ये होती है कि एक चीज़ ऊपर को जा रही है और दूसरी नीचे को। मसलन स्ट्रेस ज़्यादा होता है तो हेल्थ वीक होती है, ठीक, और एक्सरसाइज ज़्यादा होती है तो वेट कम होता है, तो ये नेगेटिव कोरिलेशन है। ज़ीरो कोरिलेशन के दो चीज़ों में कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं है। कोरिलेशन रिसर्च में सर्वे भी इस्तेमाल होता है, साइकोमीट्रिक स्कोर भी इस्तेमाल होते हैं, जैसे इमोशनल इंटेलिजेंस, आईक्यू यानी इंटेलेक्चुअल क्वोशेंट, इंटेलिजेंस, एटीट्यूड्स किसी चीज़ के बारे में, स्टेट्स यानी हालत जैसे हैप्पीनेस है, खुशी है, डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, एज है, वेट है, कितने साल से पढ़ रहे हैं, इनकम है, कोई भी चीज़ जो मेजर हो सके उसको हम Correlational Research में यूज़ करते हैं। इसके अलावा परसेंटेजेस हैं, ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स हैं, क्राइम के रिकॉर्ड्स हैं, हॉस्पिटल के रिकॉर्ड्स हैं, लेकिन कोई वजह होनी चाहिए। आप दो चीज़ों को इकट्ठा देखना चाह रहे हैं तो कोई उसके पीछे तो कोई लॉजिक, कोई मंतक, कोई तुक तो होनी चाहिए। मसलन वेट का बॉडी मास इंडेक्स और ब्लड प्रेशर, ये तो कोरिलेट हो सकता है कि बॉडी वेट होगा तो ब्लड प्रेशर पे कोई है। एजुकेशन का ताल्लुक जॉब स्टेटस से है, तो इसको तो हम कह सकते हैं कि इसके पीछे कोई वजह है, कोई रीज़न है, इसकी थ्योरी भी स्ट्रॉन्ग है। Self esteem and number of friends, यानी आप में जितना कॉन्फिडेंस है, जितना आप अपना एहतराम करते हैं, अपने को रिगार्ड देते हैं, उतने आपके दोस्त ज़्यादा है। इसको भी देखा जा सकता है, आपको लगता है कि हाँ ये कनेक्शन होगा। पैसा और खुशी, अच्छा इस कनेक्शन को बहुत देखा गया है। Cross Cultural Research दुनिया के तीस चालीस मुल्कों में हुई है। पैसे और खुशी का कोई ताल्लुक नहीं। गरीब तरीन मुल्क में भी, भूटान मसलन है या कुछ, उनमें खुशी अमेरिका से ज़्यादा है, ठीक है, अमेरिकन स्टेट। तो इसमें यूजुअली कोरिलेशन नहीं आती। हाँ, रिश्तों के साथ खुशी का ताल्लुक, यस, हर कंट्री में हेल्थ के साथ खुशी का ताल्लुक आया है और हैप्पीनेस के साथ, तो ये इसका स्कोर ज़्यादा होता है तो उसका स्कोर भी ज़्यादा होता है। ये है को रिलेशन।